रश्याना रास्ट्रपती वॉल्दमेर पुतिने मंगलवारे सरकारी टेलिविशन पर जहरात करी के माकोनी गैवलिया इंस्टिटूट मां विक्सावां मां आधेली स्पुतनिक वी वैक्सीन संपूर्ण पने सुरक्षित छे अन्या वैक्सीन तिमनी दिक्रीने पन आपवां आवी छे BBC मॉनिट्रिंग विभाग के जे विश्वना देशों मां स्थानिक भासाना समाचार पर नजर राखे छे तिमना एहवाल प्रमाणे रश्यानी स्थानिक चैनल रस्या 24 अने चैनल 1 एहवाल आपयो छे के 20 ती वधारे देशों रश्यानी वैक्सीन मां रस आव शे आ बाजू रश्यान सता धिकारियोंनू कहवू छे कि तेवो ओक्टोबर मैना मां सामोहिक रस्ती करण शरू कर्शे एटलूत नहीं रश्याना आदावाने समर्थन मढ़्यू फिलिपीन्स ना राश्ट्रपती डौट्रिगो दूत ते पास थी तेमने कहू कि तेम रश्यानी वैक्सीन पर संपूर्ण भरोशों छे आने तेवो पोताना पर वैक्सीन ना ट्राल मांटे तयार छे जिथी लोको मां डर थोड़ो ओचो करी शकाए जो के रश्या जे जडब थी करोणा वैक्सीन शोद्वानों दाबो कर्यों छे तेने जोता वैग्नानिक जगतमा आने लेने आनेक चिंताओ पन जोवा मड़ी रही छे BBC मौनिश्रिंग ना एहवाल प्रमाणे रश्या ना बिजनस डेली व्योदिमिस्ट छापाए बूधवारे जणावी छे के रश्यानों वैक्सीन रजिस्ट्रेशन ए रश्यानी वैक्सीन्स परधामा जीत न थी पन ए दर्शावे छे के सत्ताना अधिकारियों कोरोणा वै रश्यानी रश्यानी असर कारक्ताने लईने संका छे अने रश्याना स्वास्ते मंत्री मिखाइल मौस्को नोय मौरश्कोय अंतर अस्ट्रियस तरे रश्यानी नवी रश्यानी रश्यानी नवी रश्यानी लईने थैरे हिली टीकाने पायवी होनी वखोडी काडी छे डिशेया नी हाा घोषनाया विश्वास्तर है संगछन एडली एचेनी टावाधारी दीछे करन के लजया नी कोरुना वैक्सीन ओडली एचेनी यादी मान थी जे त्रीजा चरंटां ट्राल कै जे मां मुट्टा पाये मानसो पर परेक्षिन करवा माहँ चे आवेशे वदू माही थी माटे आमें बात करी रश्या स्थित बीबीसी समधाता स्टीव रोल्जनबर्ग साथ है बले रश्या माटे नियमकारी मंजुरी मड़ी गई हुए पन क्लिनिकल ट्राइल पूर ने नथी थाया सामने रिते कोईपन रशी ने मंजुरी आपता पहला तेनू हजारो लोको पर परिक्षन कराई छे जेती ते सुरक्षीत अने अंसर कारक हुवानी खातरी थाय जाय पन रश्या में यू नथी थायू तेमनों कहुँचे के फेस थ्री तरीके उलखातू सामोहिक परिक्षन नियमकारी मंजुरी मली गया बात कराशे जेने कारणे मोस्कों नी स्वास्तिय संस्थाओमा शंकाओं ने टिकाओं नो दोर शरू थायो छे गात अठ्वाडे विश्यो सास्त्य संकथाने रश्याने साओचे ती चाडवानी उतावल न करवा विननती अने रश्याना विकास माटे तमाम नियमो अनुसर्वानी विननती करी हती अन्या नवी रसी विशे नी तमाम आंतर रसी टिकाओने रसी नकारे चे अन्य एकज़ वात कही रही उछे कि आ रसी सुरक्षित चे अन्य सेक्ड़ों लोकोपतेनू परिक्षिन करायी उछे अब दवच्चे सवाल एचे के रश्यानी रसी शुब भारत माटे उप्योग निवर्शिके के एविशे समझवा में थोड़ी वार पहला वात करी दिली थी बीबीसी समदाता सरोट सी साथ है भारत को वैक्सीन कैसे मिलेगी इस पर भारत सरकार ने कमिटी बनाई है नीदियायों के सदस्यर वी के पॉल इसकी अध्यक्षिता कर रहे हैं आज इस कमिटी की बैठग वही रूस की वैक्सीन भारत खरीदेगा या नहीं इस पर आज की बैठग में चर्चा होने बाली है लेकिन इस बैठग के पहले एम्स के निदेशा क्रंदीब गुलेरिया ने प्राइवेट टीवी चानल से बाचीत में ये कहा कि भारत को वैक्सीन खरीदने के पहले दो छीजों के बारे में पता लगाना चाहिए पहला ये कि रूस की वैक्सीन का ट्राइल का सैंपल साइस क्या था और वो कितना effective था और दूसरा ये कि कितने सेफ हैं रूस के द्वारा जो दावा किया जा रहा है उनके कोरोना वैक्सीन तो इन चीजों का पता लगाने के बाद ही भारत को रूस से वैक्सीन खरीदने के लिए अगला कदम आगे बढ़ाना चाहिए कि तो पछी भारत के वैक्सीन बनाने का सवाले एक्सीन तयार की कि है जिसका अभी फेस 3 का ट्रायल कई संस्थानों में चल रहा है जिसमें दिल्ली का एंज संस्थान है जो की शामिल है और यह सरकार की डेखरेख में कराया जा रहा है, क्लिनिकल ट्राइल्स के लिए बहुत से वॉलेंटियर्स सामने आए हैं, दो सप्ता पहले ही इसका ट्राइल शुरू किया गया है, एक दूसरे फ्रंट पर भी भारत में वैक्सीन का काम चल रहा है, वो है सिरम इंसिचूट त प्रोड्यूस करने वाला है, और इसके लिए भारत में भी ट्राइल किये जाने हैं, जिसका अप्रूवल DGCI के तरफ से, ड्रग कंट्रोलर जनरल अफ इंडिया की तरफ से, मिल चुका है, और उस पर भी काम बहुत तेजी से आगे चल रहा है, पिछले चार दिन पहले, सिर किया है, हाल तो समग्र विश्वमा कोरोना वाइरस नी वैक्सीन ने लईने सौज इतला ट्राइल चाली रहा छे, परन्तु निशान्तोना मते कोईपंड रसी एक वरश पहला दुनिया ने मडे इश्रक्य नथी जणातू